नमस्कार दोस्तों, आप हैं अपने ही गुड living channel पे। और भाई आज सुबह सुबह के टाइम मैंने सोच लिया कि जो भी plants मेरे रह गए थे pruning के बगैर, तो आज उन सब की pruning मैं कर दूंगी। इधर वाले सारे जो मैं आपको दिखा रही थी ना पहले, इनकी भी, और इस तरफ सामने की तरफ जो भी रह गए थे उनकी भी सब की मैं कटाई छटाई कर दूंगी। और चलो चलते हैं, काम करते हैं और देखते हैं क्या क्या निकलता है कटाई छटाई के बाद। और बिल्कुल दोस्तों, जो ये मौसम चल रहा है ये कटाई छटाई के साथ साथ आपकी कटिंग लगाने का भी है। तो कटाई छटाई के साथ साथ ऐसे plants की आपको इतनी सारी कटिंग मिलेगी कि आप उन plants को मल्टीप्लाई भी कर सकते हो। और बिल्कुल, और जो आपकी pruning के बाद ग्रोथ आएगी प्लांट की वो तो देखो देखने लायक होगी। अभी सर्दियों के बाद सारे के सारे जो हमारे evergreen प्लांट है वो इस तरीके से दिखाई देते हैं, पत्ते झड़ेंगे। देखो ग्रोथ तो इन पे भी आएगी, अगर आप कुछ भी नहीं करोगे तब भी ये ग्रो करेंगे क्योंकि इनका ग्रो टाइम है। लेकिन अगर आप एक प्रॉपर शेप देके और अच्छी सी कटाई छटाई करने के बाद ग्रोथ देखना चाहते हो तो वो ग्रोथ एक अलग ही लेवल की होगी। ग्रोथ तो इन इन डंडियों पे भी आएगी क्योंकि देखो प्लांट ने तो ग्रो करना ही करना है, लेकिन उससे ना आपके प्लांट ज़्यादा हेल्दी नजर आएंगे, नई नई ब्रांच बनेगी, फिर उन पे लीफ आएंगे। नहीं तो इन्हीं पे ही लीफ आते रहेंगे या ऐसी ब्रांच बनती रहेंगी तो प्लांट देखने में इतना खूबसूरत नहीं लगेगा जितना कि कटाई छटाई के बाद लगेगा। और दूसरा तो मैं एडवांटेज बता ही रही हूँ, देखो एक तो फ्री के ये जो वेस्ट है ये मिलेगा आपको, जो garden के लिए बहुत लाभदायक है plants के लिए। और दूसरा कटिंग मिलेंगी हमें लगाने के लिए, अपने garden को और ज़्यादा ग्रीन बना सकते हैं हम नई नई कटिंग लगा के। और बिल्कुल दोस्तों अब मार्च के एंड तक आपकी नई नई कटिंग्स भी तैयार हो जाएंगी। अभी तो अभी अभी काफ़ी टाइम है मतलब लगाने का कटिंग को, तो आप इस तरीके से कटाई छटाई के साथ साथ नए नए plants भी तैयार कर सकते हो। परली तरफ वालों की मैंने ऑलमोस्ट कर दी थी, लेकिन फिर भी जिसकी लगेगी मुझे करने लायक उसकी भी मैं कर दूंगी। तो ये देखो इतनी सारी कटिंग निकलेंगी अब यहाँ से। और ये प्लांट भी थोड़ा हल्का सा महसूस करेंगे, वेटलेस होंगे थोड़े से। और इसके बाद दोस्तों हम करेंगे इनकी गुड़ाई। और अगर आपके पास खाद अवेलेबल हो तो साथ साथ खाद भी डालते जाना। तो सबसे पहले तो इनकी कटाई छटाई ज़रूरी है, तो कटाई छटाई के बाद गुड़ाई करके फिर जब इसमें हम खाद डालेंगे एक दो दिन के बाद, थोड़ी सनलाइट दिखाने के बाद, तब जो ग्रोथ आएगी इस पे वो आप देखते ही हैरान हो जाओगे। और जो ये काम हर बार करते हैं उनको तो पता ही है कितनी बढ़िया ग्रोथ आती है फिर। तो आप भी बताना कमेंट करके कि आप कटाई छटाई कर रहे हो, नई नई कटिंग्स लगा रहे हो। और ये देखो कितनी बढ़िया बढ़िया कटिंग निकल रही है ना, कितनी मोटी मोटी कटिंग है ये। और इनका दोस्तों सक्सेस रेट भी खूब ज़्यादा होगा, जो मैं कटिंग आपको दिखा रही थी अभी। पेंसिल जितनी मोटी अगर आपकी कटिंग होती है और ना ज़्यादा पुरानी होती ना ज़्यादा नहीं होती, तो इस तरह की आ, सेमी हार्डवुड कहते हैं इसको। एक तो होती है बिल्कुल हार्डवुड जो पुरानी ब्रांच हो चुकी हो काफ़ी, लेकिन ये सेमी हार्डवुड होती है। ना तो ये बिल्कुल नहीं होती, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होती और बहुत कम पुरानी होती है ये, लेकिन यही कटिंग परफेक्ट होती है लगाने के लिए। तो अभी अब मैं कैमरा बंद करके सारी कटाई छटाई एक बार कर लूँ, फिर आपके साथ मिलती हूँ इनकी साफ़ सफाई करने के बाद। और फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि garden में से क्या क्या माल निकला है। और बहुत सारे plants की कटिंग दोस्तों इस ऐसे करने से निकल आती है आपके पास। अपने जो प्लांट है आप उनको भी मल्टीप्लाई कर सकते हो। और इसी तरीके से दोस्तों अगर आपको बाहर भी कोई प्लांट पसंद आता है तो स्केटियर से कट करके उसको आप ला के उगा सकते हो। या आपके पास घूमते फिरते स्केटियर भी नहीं है तो भी आप वैसी ब्रांच तोड़ के ला के उसकी कटिंग बना के कर सकते हो। और ये देखो सारी मैंने साफ सफाई कर दी जो मैं आपको बता रही थी अभी। तो मैंने कैमरा कुछ देर के लिए ऑफ कर दिया था और सारे garden साफ कर दिया। अभी साफ तो नहीं किया, खैर सारी कटिंग ही पड़ी हुई है अभी। और इनमें मुझे बहुत सारी ऐसी चीज़ें दिख रही हैं जो कि अब लगाने लायक हैं। तो अब मैं आराम से बैठ के यहाँ पे कटिंग की कटाई छटाई करूँगी और इन सारे के सारे प्लांट के वेस्ट को मैं डालूँगी अपनी क्रेट में ताकि वहाँ ये ड्राई होते रहें। ये देखो, देखो कितनी मजबूत कटिंग है, कैसे नहीं उगेगी बताओ, है ना, कितनी सुंदर कटिंग है, इसको कैसे फेंक दे बताओ। जिसको दोस्तों कटिंग लगानी आ गई ना, मतलब ये समझ लो वो तो मास्टर है gardening का। भले ही आपको ग्राफ्टिंग आए ना आए और भले ही आपको कलम चढ़ाना आए ना आए, लेकिन अगर आपको किसी प्लांट की कटिंग लगाने में हाथ की सफाई आ गई तो आप ये समझ लो बहुत सारे ऐसे प्लांट हैं जो आपको पसंद है और आप उनको तैयार करते हुए चले जाओगे। अभी देखो इन प्लांट का भी वेट कम हुआ, इधर से हमें भी कितने सारे कटिंग के लिए सामान मिल गया और दूसरा जो भी ये निकलेगा वो तो है ही हमारे लिए, हमारे क्या पौधों के लिए बहुत वरदान है वो। बहुत सारे इसमें माइक्रो मैक्रो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं। तो अब उठाते हैं अपनी कटिंग्स को, जो भी स्टेम निकली है pruning के बाद, और इनकी बनाते हैं बढ़िया सी कटिंग लगाने के लिए। तो बस अब ये है मेरा थोड़ा सा आराम से बैठ के करने का काम। जो कटाई छटाई थी वो मैंने कर ली। अब जो भी मुझे अच्छी अच्छी कटिंग लगेंगी ना वो मैं निकालती जाऊंगी और एक मग्गे में सीधा करके रखती जाऊंगी और फिर उसमें पानी भर के रख दूंगी। और पूरा garden साफ करने के बाद, क्योंकि देखो कितना तो है ना ये वेस्ट इकट्ठा हो गया है, इसकी साफ सफाई के बाद फिर मैं जहाँ जहाँ मुझे कटिंग लगेगी इस गमले में अप्रोप्रिएट है लगाना, या दोस्तों मैं पता है कैसे लगाती हूँ, मैं रियली बताऊँ तो मैं ऐसे लगाती हूँ, किसी गमले में लाल रंग के फूल हैं तो पर्पल कलर के जिसमें कटिंग में फूल आएंगे वो लगा दूंगी, या किसी में सुंदर रूपा लगा हुआ है तो उसमें कनेर लगा दूँगी, लाल और इसका कोई और कलर होगा वो मिक्स हो जाएँगे। तो ऐसे एक ही पोट में मेरी मल्टी वैरायटी करने की आदत है। और साथ साथ ये भी मैं देखती हूँ कि किस कटिंग के साथ कौन सा पौधा मैच होगा, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। और इस बारे में दोस्तों मेरे पास बहुत कमेंट आते हैं कि आप एक ही गमले में इतने सारे प्लांट कैसे लगाते हो, तो उसका यही कारण है कि एक जैसे तासीर वाले पौधे जिनको कि एक ही तरह की सनलाइट पसंद है, एक ही जैसी वाइट वाटर रिक्वायरमेंट है जिनकी, और एक ही तरीके से हमें उसका रख रखाव करना है, कितनी उसको धूप देनी है, कितनी उसको शेड देनी है, कैसी उसकी मिट्टी तैयार करनी है। तो लगभग एक तरीका जो दूसरे प्लांट का भी होता है मैं उस तरीके की कटिंग उसमें लगा देती हूँ। अब जैसे सुंदर रूपा के साथ आप कनीर लगा सकते हो, देसी कनीर लगाओ, ये हाइब्रिड वाली लगाओ, कैसी भी लगाओ, है ना। बोगनविला लगा सकते हो आप, और एकालीफा भी अगर मिक्स होके लगा रहे ग्रुप में तो ये अच्छा चलता है काफ़ी। और ये देखो कितनी सारी मेरी कटिंग तैयार हो गई है और मैंने इस मग्गे में पानी भर दिया है। अभी तो और भी मैं कटाई छटाई करती रहूँगी, लेकिन आपके लिए वीडियो भी बनाना था। और मैं इस गार्डन की साफ सफाई करने से पहले जितनी भी कटिंग निकल सकेंगी वही निकाल लूँगी। तो इतनी सारी तो देखो मेरे पास वैरायटी इकट्ठी हो गई है। इसमें सुंदर रूपा भी है, कलीफा भी है, मैक्सिकन पेटूनिया भी है और हिबिस्कस भी था उसमें, बहुत सारे प्लांट थे, मतलब कनेर वगैरह। और इसके दोस्तों अगर इस तरह के आप हैंगिंग बास्केट बना रहे हो एस्पेरेगस की, तो एस्पेरेगस की कटाई छटाई करने के बाद अगर जो एरिया आपको बहुत ज़्यादा भरा हुआ लगता है उसके आप बल्ब निकाल के कहीं और भी ट्रांसप्लांट कर सकते हो। और इसी तरीके से दोस्तों रोइयों के भी छोटे छोटे पप्स निकलते हैं, उनको भी आप लगा सकते हो। और छोटे छोटे सेरेमिक के पोट्स में तो मैंने आपको लगाना बता ही रखा है। और इनकी अब होगी ये साफ सफाई। और जितना भी अब मतलब ऐसा छोटा सामान निकलेगा, पप्स वगैरह निकलेंगे, उनको भी मैं डिवाइड करने की कोशिश करूँगी। और जिनके सीड पोट बनने होंगे तो उनको भी लगा दूंगी। और कुछ दिन पहले मैंने आपको पर्सलिन और portulaca की भी कटिंग लगा के दिखाई थी कि किस तरीके से इनकी कटिंग्स लगाई जाती है, तो वो तरीका भी आपने अपना लेना है ज़्यादा से ज़्यादा जल्दी ग्रोथ पाने के लिए। वो भी एक बार आप वीडियो देख लेना। और इस तरीके के दोस्तों जो सेरेमिक के पोट्स मैंने रखे हुए हैं, इनमें मैंने बहुत बार कटिंग लगा के आपको दिखा रखी है। इनमें कटिंग लगाना बिल्कुल आसान है। एक तो हमारी वो हार्डवुड कटिंग होगी, इनमें हम ज़्यादातर ऐसी कटिंग लगाती हैं जो सॉफ्ट कटिंग्स होती हैं, जिसको जो सुकुलेंट्स की वैरायटी होती हैं, जिनमें कि ज़्यादा रूट भी नहीं बनती और ऊपर की तरफ आपका प्लांट बहुत अच्छा फैलता है, जिससे कि ये सेरेमिक के पोट तो हैं ही सुंदर सुंदर, लेकिन इनमें लगने वाला जो प्लांट है वो भी बहुत खूबसूरत लगता है। तो इसके लिए आप इसमें जेड की कटिंग्स लगा सकते हो और क्रेसुला वाटर जिसको बोलते हैं, इसमें आप एस्पेरेगस भी लगा सकते हो, इनमें आप कैलेनकोई की भी कटिंग लगा सकते हो और बेबी सन रोज इसमें आप लगा सकते हो और इसमें रोइयो की भी कटिंग लगा सकते हो। तो बहुत से ऐसे छोटे छोटे से प्लांट हैं जिनकी आप कटिंग लगा के इनको भर सकते हो। तो वो भी वीडियो मैंने आपके साथ शेयर किया हुआ है, एक बार जाके वो भी देख लेना।
और बहुत सुंदर लगते हैं दोस्तों इनमें plants लगे हुए, इनको तो आप विंडो वगैरह में भी रख सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much, take care of you and your plants.